इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोग को एक अपडेट देने वाला हूं जो कि आ रही है एलआरसी की तरफ से। इसमें फर्जी डिग्री वालों पर एफआईआर दर्ज हुई है। इससे रिलेटेड एक आज के डेट में ऑफिशियल नोटिस जारी की गई है, जिसमें कि सब कुछ डिटेल्स में लिखा गया है। तो मैं आप लोग को उस नोटिस पीडीएफ को ओपन करके अच्छे से दिखाने वाला हूं और अच्छे से बताने वाला हूं। आप लोग को इससे अवेयर रहिए, अलर्ट रहिए। आप लोग इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो जरूर से लाइक कीजिए और लास्ट तक देखिए, जिससे कि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन पता लगेगी। इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा और बीटेक के सभी ब्रांच के लिए जॉब और वैकेंसी का अपडेट समय पर मिलती रहती है। जो भी सारा जॉब्स और वैकेंसी ऑल इंडिया से आती है, मैं सभी के लिए बताता हूँ। तो आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और पहली बार विजिट करें हमारे चैनल पर, तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट करके, जिससे कि आने वाले ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप लोग ज्वाइन हो जाइए। देख सकते हैं 5.3 के सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो आप लोग अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक है, वहाँ से क्लिक करके ज्वाइन हो जाइए। यहाँ पर जो भी मैं यूट्यूब चैनल पर वीडियो बनाता हूँ, उसमें जो भी एडवर्टाइजमेंट नोटिस दिखाता हूँ, सभी मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देता हूँ।
तो आप लोग यहाँ से जुड़ के आसानी से उसको डाउनलोड कर सकते हैं।
जैसे कि देख सकते हैं, ये इसका ऑफिशियल नोटिस है जो राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार की तरफ से जारी की गई है। दिनांक देख सकते हैं सात नौ दो हज़ार इक्कीस के डेट में यह आदेश जारी किया गया है, जिसमें कि डिटेल्स में सब कुछ लिखा गया है। तो पहले नंबर में यहाँ पर देख सकते हैं, बिहार विशेष सर्वेक्षण एवं बंदोबस्त कार्यक्रम के अंतर्गत नवसृजित संविदा पर विशेष सर्वेक्षण लिपिक विज्ञापन संख्या पाँच हज़ार उन्नीस के आलोक में इसका नाम दिया गया है, एप्लीकेशन आईडी, एम्प्लॉय आईडी दिया गया है। और ये जो इसका पोस्टिंग हुआ था मधुपति, उसके बाद दरभंगा डिस्ट्रिक्ट में हुआ था इसका पोस्टिंग नियोजन, और इसको स्थानांतरित करके पच्चीस आठ दो हज़ार बीस को दूसरे जगह यहाँ पर सुपौल में लगाया गया था। इन्हीं का जो प्रमाण पत्र है वो मदरसा बोर्ड से जारी किया गया था, जो कि फर्जी पाया गया, जो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। पंद्रह बारह दो हज़ार बीस द्वारा इनके स्नातक प्रमाण पत्र एवं अंक पत्र के सत्यापन हेतु secretary Bihar state Madrasa education board Patna Bihar को प्रेषित किया गया। इस संदर्भ में परीक्षा नियंत्रक बिहार राज्य मदरसा बोर्ड पटना के पत्रांक सत्रह एक सौ तीस ई दिनांक दो आठ दो हज़ार इक्कीस द्वारा सत्यापन संबंधी सूचना दी गई है कि स्नातक शैक्षणिक प्रमाण पत्रों के साथ जो अंक पत्र समर्पित किया गया था, उसमें अंक पत्र में कुल प्राप्तांक बारह सौ चौबीस के स्थान पर कार्यालय अभिलेख टीआर के अनुसार दस सौ पैंसठ है। मतलब कि जो इसका ओरिजिनल सर्टिफिकेट में मार्क है दस सौ पैंसठ है, लेकिन वो फर्जी तरीके से उसको बारह सौ चौबीस बना दिया गया है। उसके बाद लिखा है, प्राप्त सत्यापन प्रतिवेदन से स्पष्ट है कि विशेष सर्वेक्षण लिपिक द्वारा समर्पित अंक पत्र में हेराफेरी जालसाजी कर दस सौ पैंसठ के स्थान पर बारह सौ चौबीस के प्राप्तांक पर मेधा सूची में सम्मिलित हुए हैं। इस प्रकार गलत प्रमाण पत्र के या अंक के आधार पर नियोजन प्राप्त करने में सफल हो गए हैं। जो कि ये ज़्यादा मार्क लेकर के गलती से फ-, फ-, अपना जो प्रमाण पत्र था वो ज़्यादा मार्क बना करके ये मेधा सूची में इसका नाम आ गया। उसी के बाद नीचे में लिखा है, अतः प्रमाण प्राप्त सत्यापन प्रतिवेदन के आलोक में इसका नाम दिया गया है। विशेष सर्वेक्षण लिपिक, इसका नाम को इस कार्यालय के पत्रांक दस दस हज़ार पाँच सौ इक्यासी दिनांक पच्चीस आठ दो हज़ार इक्कीस के क्रमांक बीस द्वारा निर्गत संविदा नियोजन को रद्द किया जाता है। तो इनका जो अभिव्यक्ति है वो रद्द किया जाता है, सस्पेंड कर दिया गया है इसको, और इनमें कार्रवाई करने के लिए नीचे में आदेश दिया गया है। इनको भी इसका मेल भेजा जाएगा इसके मेल आईडी पर, और इनको जो इसका थाना है उसका एफआईआर दर्ज करने के लिए नीचे में यहाँ पर डिटेल्स दिया गया, देख सकते हैं। प्रतिवेदन बंदोबस्त पदाधिकारी सुपौल को सूचनार्थ एवं आवश्यक कार्रवाई करने हेतु प्रेषित, साथ ही निर्देश दिया जाता है। इनका नाम, इसका डिटेल्स पूरे हैं। उसके बाद नीचे में है कि पदस्थापित कार्यालय बंदोबस्त कार्यक्रम सुपौल के विरुद्ध फर्जी प्रमाण पत्र के आधार पर नियोजन प्राप्त करने के विरुद्ध थाना में एफआईआर दर्ज कराया जाए। सुविधा हेतु संस्थान से प्राप्त प्रतिवेदन संलग्न है। साथ ही उक्त कर्मी को अब तक भुगतान की गई राशि की वसूली की जाए एवं आगे कोई भुगतान नहीं की जाए। तो जो भी इसमें इसको सैलरी मिला होगा वो सभी सैलरी का इसे वापस वसूली किया जाएगा, इसके खिलाफ एफआईआर दर्ज किया जाएगा। और ये जो गलती है ये बस मार्क बढ़ाए थे, गलती अपना प्रमाण पत्र में मार्कशीट में जो एक्चुअल मार्क था इसको वो नहीं दे करके वो अपना ज़्यादा जाली प्रमाण पत्र बना करके जिसमें ज़्यादा मार्क था उसके वो बना करके इसमें अपना नौकरी कर रहे थे, जिसके कारण से जब इसका सत्यापन किया गया तो इसमें ये पकड़े गए और इसको ये नौकरी से बर्खास्त होना पड़ा। जो सैलरी मिली थी अब तक इसको वो भी उसको वसूला जाएगा और एफआईआर दर्ज हुआ सो अलग। तो आप लोग यही अलर्ट रहिए या ऐसा काम नहीं कीजिए। अभी btsc में भी बहुत ऐसे कैंडिडेट होंगे जो कि यही फर्जी प्रमाण पत्र या मार्क ज़्यादा करके फर्जी प्रमाण पत्र बनवा लिए होंगे, जिससे कि उसका सिलेक्शन होने, इसीलिए अभी जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में टाइम लग रहा है ये सब चीज़ को वेरीफाई पहले किया जा रहा है ताकि ये बाद में ना उसको नौकरी पर लगा दिया जाए, उसके बाद इसको हटाया जाए। तो ये सही रहेगा कि अगर पहले अच्छे से देर आए दुरुस्त आए, अगर btsc का रिजल्ट जेई का रिजल्ट अगर देर दुरुस्त आता है, ये फर्जी प्रमाण पत्र फर्जी को हटा करके आता है, तो एक बहुत ही अच्छी रहेगी, अच्छी खबर रहेगी आप लोगों के लिए, जिसमें कि उसमें एक सही कैंडिडेट का सिलेक्शन हो पाएगा। आप लोग क्या सोचते हैं नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ऐसे ही अपडेट पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you.